दोस्तों नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों आज हम आपको एक विशेष जानकारी देने आए हैं। ये बृहस्पति का एक विशेष परिवर्तन है जिससे संबंधित आपको हम ये जानकारी देने वाले हैं। बृहस्पति वर्तमान में यानी देवगुरु बृहस्पति jupiter वर्तमान में अस्त चल रहे हैं। जब बृहस्पति तारा डूब जाता है यानी कि बृहस्पति अस्त हो जाते हैं तो बहुत सारे मांगलिक कार्य रुक जाते हैं, बहुत सारी चीज़ों में परेशानियां आने लगती हैं। और बृहस्पति का जो प्रभाव होता है मूलतः विवाह कराना, मैरिज योग बनाना, शिक्षा में उन्नति लाना, पद प्रतिष्ठा बढ़ाना, मान सम्मान दिलाना इत्यादि इत्यादि। तो इन प्रभावों में, इन फलों में यानी कि उनके प्रभाव में कमी आ जाती है या न्यूनतम प्रभाव देखने को मिलता है। तो अब 31 मई 2024 को brihaspatiuday होने जा रहे हैं। देवगुरु बृहस्पति 31 मई को उदय होकर के लगभग एक साल तक आपको आश्चर्यजनक लाभ देने वाले हैं। आपके लिए यानी कि कुछ राशियों के लिए विशेष लाभकारी परिणाम देखने को मिलेंगे। कुछ राशियां ऐसी हैं जिनको समान फल मिलेगा। बुरा तो हम थोड़ा बहुत है एक राशि के लिए जिसमें थोड़ा बहुत बुरा प्रभाव भी देखने को मिल सकता है। तो पहले हम बताएंगे आपको कि आखिर वो राशियां कौन सी हैं जिनको अच्छा प्रभाव देखने को मिलने वाला है, जिनको बे-, बेहद विशेष प्रभाव देखने को मिलने वाला है। चार राशियां ऐसी हैं जिनको बहुत ही ज्यादा लाभ देखने को मिलेगा, मतलब इनके लिए बहुत ही ज्यादा श्रेष्ठ रहने वाला है बृहस्पति का उदय होना। ये राशियां कौन सी हैं और क्या श्रेष्ठ रहने वाला है, आइए जानते हैं। सबसे पहले आपको बताते हैं कि आखिर श्रेष्ठ क्या रहने वाला है। बस एक जानकारी ध्यान रखिएगा, यह जानकारी आपकी चंद्र राशि यानी मून साइन के अकॉर्डिंग है, उसी के अनुसार देखें बस उन्हें। अगर आपको चंद्र राशि पता नहीं है तब आप इसे नाम राशि के अनुसार भी देख व सुन सकते हैं। तो पहली स्थिति, बृहस्पति के उदय हो जाने से इन चार राशियों के विवाह के योग बन जाएंगे। इनका विवाह होना पक्का हो जाएगा। विवाह या विवाह हो सकता है। अगर विवाह से संबंधित कोई रुकावट आ रही थी तो वो नहीं आएगी। आपके अगर अनाज मंडी से संबंधित या फिर गोल्ड से संबंधित व्यापार है, होलसेलर हैं गोल्ड के, वहां पर आपकी उन्नति बढ़ने वाली, वहां पर आपकी प्रतिष्ठा बढ़ने वाली, आपका जो उद्योग है वो बढ़ने वाला है। आपके बिजनेस की स्ट्रेटजी आपके बहुत काम आने वाली है और बहुत ज़्यादा आप मालामाल होने वाली हैं। शिक्षा में उन्नति होने वाली है और विद्यार्थियों के लिए इस समय बहुत ज़्यादा श्रेष्ठ रहने वाला है। ये चार राशियां कौन सी हैं जो सबसे ज़्यादा अच्छा प्रभाव इन्हें देखने को मिलने वाला है? मतलब बृहस्पति से संबंधित लगभग सब कुछ बहुत विशेष रहने वाला है। बृहस्पति ज्ञान का प्रतीक है, बुद्धि विवेक का प्रतीक हैं और विवेकवान व्यक्ति हमेशा सही निर्णय लेता है, तो आपके द्वारा लिए गए निर्णय बहुत सही साबित होंगे। अगर कोई गलत निर्णय हो चुका था तो उसे सुधार पाएंगे। मैरिड लाइफ में चल रही प्रॉब्लम भी कम हो पाएंगी और विशेष रूप से आप ये देखेंगे कि आपके बृहस्पति से आपकी लाइफ बहुत बेहतरीन बैलेंस हो रही है। तो ये चार राशियां हैं, वृषभ राशि, कर्क राशि, मीन राशि, मकर राशि, मीन राशि। ये चार राशियां हैं, वृषभ, कर्क, मकर, मीन, यानी टॉरस, कैंसर, कैप्रिकॉर्न और पाइसेस। ये चार राशियां मालामाल होने वाली, इन्हें सबसे ज्यादा लाभ मिलने वाला है। बाकी बची आठ राशियां, उन आठ राशियों में से सात राशियां ऐसी हैं जिनको बहुत ज्यादा प्रभाव लाभ का नहीं मिलेगा, मतलब उनका लाभ तो होगा लेकिन उतना नहीं जितना इन चार राशियों का होगा, और एक राशि जिसके साथ बुरा होने वाला है। तो एक राशि जिसके साथ बुरा हो रहा है उसके बारे में आपको बता देता हूं। ये राशि है मिथुन राशि। इसके साथ में थोड़ा बुरा हो सकता है, ज्यादा बुरा नहीं, थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत, जिससे कि हो सकता है कि आपके मैरिड लाइफ में थोड़ी प्रॉब्लम आ जाए, हो सकता है कि आपके ऑफिस में थोड़े लोगों के साथ संबंध खराब हो जाए, या आपके द्वारा किसी को अगर कोई राय दी गई है वो गलत हो जाए, उससे आपके साथ में संबंध खराब हो जाए, या उसका थोड़ा पैसा निवेश करवाया आपने किसी चीज़ में सलाह दे करके तो वहाँ से दिक्कत आ जाए, या कोई थोड़ी बहुत लीगल मैटर प्रॉब्लम हो जाए, तो इससे संबंधित प्रॉब्लम आ सकती है। लेकिन जो सात राशियां हैं जिनको, क्योंकि पांच हो गई अब सात बची, इन सात राशियों को बहुत लाभ देखने को मिलेगा। ये सात राशियां हैं, मतलब थोड़ा चार वाली चार राशियों से कम, लेकिन प्रभाव मिलेगा और अच्छा लाभ देखने को मिलेगा। पहली राशि है मेष राशि, दूसरी राशि है सिंह राशि, कन्या राशि, तुला राशि, चार हो गई। पांचवी है वृश्चिक राशि, छठवीं है धनु राशि और सातवीं है कुंभ राशि। इन राशियों को बहुत ही ज्यादा विशेष लाभ देखने को मिलने वाला है। आप ये देखेंगे बहुत ज्यादा इन राशियों को लाभ होने वाला है। तो ये ग्यारह राशियों को विशेष लाभ है, बाकी चार जो हैं वो मुख्य रूप से हैं और ये जो सात हैं वो थोड़ा सा कम है, लेकिन वही लाभ वही रिजल्ट उन्हें देखने को मिलने वाला है जो बाकी चार को मिलने वाला है। लेकिन इन राशियों के शादी के योग उतने अच्छे नहीं हैं, बहुत ही नॉर्मल है, मतलब शादी के उतने अच्छे योग नहीं बन रहे। उन चार राशियों के अच्छे योग बन रहे हैं, इन सात राशियों के थोड़े से कम योग बन रहे हैं, विवाह के उतने अच्छे योग नहीं बन रहे। तो विवाह के, केवल विवाह के लिए थोड़ा उन्हें अलग कर दीजिए। बाकी जो फल मैंने आपको बताए वो सेम आपके लिए भी होंगे, थोड़े कम होंगे, लेकिन उतना ही प्रभाव आपको देखने को मिलेगा।
और इन सात राशियों के लिए एक विशेष बात और आपको बता देते हैं, अगर आप बहुत ज़्यादा धार्मिक हैं, पूजा पाठ करते हैं, तो आपके लिए ये समय सर्वश्रेष्ठ रहने वाला है। आपके ऊपर भगवान की विशेष कृपा रहने वाली है, जिससे आप अपने उस इच्छा को पूरा कर पाएंगे जिस इच्छा के लिए आप दिन रात कोशिश कर रहे हैं, या जो आपके लाइफ में परेशानी चल रही है और आप भगवान से प्रार्थना करते हैं कि वो परेशानी निकल जाए, तो आप यकीन मानिए आपकी पूजा का प्रभाव, आपकी पूजा का फल इसी बीच में मिलने वाला है और बहुत अच्छा मिलेगा। दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए, इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।